Hello friends, welcome to Hari technical. दोस्तों, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में सिखाऊंगा, अगर आपका एलईडी सर्किट ख़राब है और इसका component Check Karne के लिए आप लोगों को पास इस तरह का multimeter नहीं है तो आप series Board Se कैसे इसमें कौन सा कौन सा component को आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो पर बने रहे, लास्ट तक देखिए, जानिए, समझिए और सीखिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर दीजिए और बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और multimeter को साइड में रखते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं ये एलईडी का सर्किट है और इसमें कैसे चेक करना है आपको, वो मैं आप लोगों को इसमें सिखाता हूँ। तो ये रहा मेरा सीरीज लैंप, देख सकते हैं, ये इसमें टच करूँगा तो ये जलेगा। तो ये सीरीज लैंप हो गया। तो सबसे पहले बात करेंगे ये जो एमओवी है इसको टेस्ट करते हैं। तो एमओवी का दोनों लेग पे हम लोग लगाएंगे और ये एलईडी, ये हंड्रेड वाट का बल्ब इस तरह से जलेगा और ज़्यादा देर तक मत लगाइएगा, ठीक है। और इसमें क्या होगा कि जैसे ये अगर जल रहा है तो आपका एमओवी ओके है, अगर ये ख़राब हो जाएगा तो ये जलेगा नहीं, हम लोग का हंड्रेड वाट का बल्ब नहीं जलेगा क्योंकि अंदर से जो वायर होता है वो कट जाता है। तो ये हो गया आपका पहला series Board Se एमओवी को चेक करने का। नेक्स्ट हो गया ये ड्रम इंडक्टर कॉइल जो हम लोगों का सर्किट में लगा रहता है, इस ब्लैक कलर का, इसको चेक कर सकते हैं। तो इसका भी दोनों लेग में लगाएंगे। तो चलिए मैं आपको लगा देता हूँ। और इसमें भी हंड्रेड वाट का बल्ब जलेगा क्योंकि इसका अंदर कॉयल रहता है। ये देखिए इस तरह से ये जल रहा है, यानी कि ये ओके है। अगर खा इसमें अगर वायर जो है वो कट जाएगा तो ये नहीं जलेगा। तो ये दो component आप चेक कर सकते हैं। थर्ड नंबर बात करते हैं, ये जो फ्यूज रेजिस्टेंस लगा हुआ है इसका, ये जो फ्यूज रेजिस्टेंस है इसको चेक करते हैं। तो इसका भी दोनों लेग पर लगाएंगे। और ये ख़राब है इसलिए ये नहीं जल रहा है। ये देखिए, अगर ये ओके होगा तो ज़रूर जलेगा, तो ये ख़राब है तो नहीं जल रहा है। तो ये तीन component हो गया। चौथा है हम लोगों का ये जो ट्रांसफार्मर, इसको आप चेक कर सकते हैं। ट्रांसफार्मर को भी चेक कर सकते हैं series Board Se। तो इसका पहले लेग चेक कर लेंगे, उसके बाद इसको इस तरह से, ये देखिए इस तरह से लगेगा। अगर ये कट जाएगा इसमें वायर तो ये नहीं जलेगा, और इससे जलेगा तो समझिए ये ओके है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। और आप लोगों को पता चल गया कि आप एलईडी सर्किट को series Board Se कौन सा कौन सा component Check Kar सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। Thank You For watching Hari Technical. Thanks.